नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे गणित पेडागोजी में गिनतारा, जिसे अबेकस भी कहा जाता है, Jio board, Jio box, Tengram, व्यवकलन और ग्राफ के बारे में। काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपने जब भी गणित पेडागोजी पढ़ी होगी ये शब्द आपके सामने आए होंगे। यहाँ पर सबसे पहले इनको समझाया जाएगा, उसके बाद इनसे संबंधित जो एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं उनके बारे में बताया जाएगा, तो आपको चित्रों के माध्यम से भी समझाया जाएगा। तो आपको स्किप नहीं करना है, वीडियो को पूरा देखना है और अंत में हमें जरूर बताना है कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। अच्छा लगे तो लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला हमने लिया है यहाँ पर गिनतारा। गिनतारा को अबेकस भी कहा जाता है, याद रखिएगा। गिनतारा पूछे या फिर अबेकस के बारे में पूछे एक ही। यहाँ पर सबसे पहले हम चित्र को देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए एक बच्चा है जो चित्र चित्र के माध्यम से सीख रहा है। अबेकस गणितीय तथ्यों जैसे जोड़ घटाना आदि सिखाने में उपयोग किया जाता है। इसका सबसे पहले आविष्कार चीन में हुआ था। याद रखिएगा, यदि पूछे कि अबेकस का आविष्कार कहाँ हुआ था सबसे पहले, तो ये चीन में हुआ था। ये जोड़ घटाव के लिए उपयोग में लाया जाता है। जो बच्चा होता है प्राथमिक स्तर पर जब बच्चा सीखता है तो इसके माध्यम से बच्चा आसानी से सीख सकता है, वो रुचि लेकर जोड़ घटाव को सीख सकता है। किससे? अबेकस से। तो ये एक अच्छा साधन है प्राथमिक स्तर पर। आप देख सकते हैं चित्र के माध्यम से इसे क्या कहा जाता है, इसे अबेकस कहा जाता है। यदि आप इसको साधारण भाषा में समझें तो इसका उपयोग योग की अवधारणाओं को विकसित करने के लिए किया जाता है और इसका आविष्कार सबसे पहले कहाँ पर किया गया था? चीन में किया गया था। चलिए इससे संबंधित देखो एक प्रश्न यहाँ पर आया हुआ है। अबेकस के प्रयोग से यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, जैसे कि मैंने आपको समझाया उसी के अनुसार यहाँ पर आंसर देना है। देखिए जो अबेकस के प्रयोग से बच्चों के स्थानीय मान की महत्ता को समझाया जा सकता है, बच्चों को बिना किसी त्रुटि के संख्याओं को पढ़ना सिखाया जा सकता है, बच्चों में गणना की परिशुद्धता का विकास किया जा सकता है, या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर हम देखेंगे पहला विकल्प, बच्चों के स्थानीय मान की महत्ता को समझाया जा सकता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने आपको चित्र बताया था, यहाँ पर जैसे कि ये दे रखा हुआ है, तो यहाँ पर जब बच्चा को पढ़ाया जाता है तो आप यहाँ पर इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार इस प्रकार से जो यहाँ पर मोती लगे हुए हैं इससे आप बच्चों को बता सकते हैं। तो इससे क्या है, स्थानीय मान की महत्ता को भी समझाया जा सकता है, बच्चों को बिना किसी त्रुटि के संख्याओं को पढ़ना भी सिखाया जा सकता है अबेकस से, और बच्चों में गणना की परिशुद्धता का विकास भी किया जा सकता है अबेकस के प्रयोग से। तो राइट आंसर क्या होगा? उपरोक्त सभी। इससे आप यदि आपके माइंड में ये चित्र रहेगा, आपको ये समझ में आएगा कि अबेकस किसे कहते हैं, तो आप कौन सा भी प्रश्न आ जाए उसको आसान से आसानी से हल कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं किस प्रकार का अबेकस होता है। ये प्राथमिक स्तर पर इसका ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। वैसे तो अब बहुत ही कम स्कूलों में मिलेगा, लेकिन जहाँ पर भी मिलेगा बच्चा आसानी से इससे सीख सकता है। चलिए अब बात करेंगे जियो बोर्ड की। यहाँ पर देखिए आप चित्र के माध्यम से देख सकते हैं इसका आकार किस प्रकार का होता है, चौकोर होता है और ये लकड़ी का बना होता है। यदि पूछे जियो बोर्ड किसका बना होता है तो ये लकड़ी का बना होता है। इस पर कीलें लगी होती हैं और इन कीलों के माध्यम से आप एक चाहे रबर ले लीजिए, धागा ले लीजिए, इसके इस्तेमाल से इस पर त्रिकोण बना सकते हैं, वर्ग बना सकते हैं, आयत बना सकते हैं और इसके माध्यम से बच्चों को आप आसानी से सिखा सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं रबर बैंड या धागे का इस्तेमाल करके बच्चों को खुली व बंद आकृति सिखाने के लिए आप किस तरह की गतिविधियां आयोजित कर सकते हैं। चाहे मतलब कहने का मतलब है चाहे आप त्रिकोण बना सकते हैं, वर्ग बना सकते हैं, आयत बना सकते हैं, ये आपके ऊपर है कि आप बच्चों को किस तरीके से इस जियो बोर्ड के माध्यम से समझा सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ज्यामितीय आकृति यानी कि त्रिकोण, वर्ग, आयत कुछ भी बना सकते हैं। इसके लिए ये उपयोगी है। ज्यामिति की थ्री डी आकृति को पहचानने के लिए किया जाता है ज्यामिति की, और यहाँ लकड़ी का बना होता है। यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं इसमें आयत भी बना हुआ है, त्रिभुज भी बना हुआ है। आप इससे जो कुछ भी बनाना चाहते हैं जो ज्यामितीय आकृतियों से संबंधित है वो सभी आप जियो बोर्ड से सम-, जियो बोर्ड से बना सकते हैं और बच्चों को प्राथमिक स्तर के जो बच्चे होते हैं उनको आसानी से सिखा सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जियो बोर्ड किस प्रकार का होता है, तो इसको याद रखिएगा। इससे संबंधित एक प्रश्न पूछा गया था, जियो बोर्ड किसके शिक्षण का एक प्रभावी साधन है? ज्यामितीय आकृतियों और उनकी विशेषताओं का है। द्विमीन और त्रिविम आकृतियों में अंतर करना, द्विमीन यानी कि टू डी और त्रिविम मतलब थ्री डी आकृतियों में अंतर करना, सममिति की अवधारणाएं या फिर आधारभूत ज्यामितीय अवधारणाओं जैसे किरणें, रेखाएं और कोण। तो यहाँ जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि जो जियो बोर्ड है इसका इस्तेमाल जो ज्यामितीय आकृतियां होती हैं उसके लिए किया जाता है। तो यहाँ पर साधारण सी बात है, यदि आपने जान लिया कि जियो बोर्ड किसे कहते हैं तो यहाँ पर आसानी से आप आंसर लगा सकते हैं कि ये ज्यामितीय आकृतियों और उनकी विशेषताओं के शिक्षण का एक प्रभावी साधन है जियो बोर्ड। तो यहाँ पर राइट आंसर कौन सा होगा हमारा, पहला वाला होगा। चलिए अब बात करेंगे Jio Box. Jio Box के बारे में आप सभी को पता है, इसमें ज्यामिति से संबंधित गणितीय उपकरण रखे जाते हैं। बचपन में आपने और हमने इसका उपयोग किया है। बचपन में इसे कंपास या फिर बॉक्स के नाम से जानते थे। याद रखिएगा, यदि एग्जाम में पूछे कि ज्यामिति से संबंधित गणितीय उपकरण किसमें रखे जाते हैं तो वो जियो बॉक्स में रखे जाते हैं। इसका उपयोग आपने सभी ने किया होगा, इसके बारे में ज़्यादा समझाने की आवश्यकता नहीं है। अब हम जानेंगे Tengram के बारे में। Tengram क्या होता है? Tengram चीन की एक पुरानी पहेली है। Tengram के अलग-अलग टुकड़ों से हम कई जानवरों, इंसानों और चीज़ों की आकृतियां बना सकते हैं। जैसे कि आप ज्यामिति से जितनी भी आकृतियां बनती हैं वो आप इस Tengram के माध्यम से बना सकते हैं, बच्चों को सिखा सकते हैं। इसमें पाँच से सात बिंदु होते हैं और वहाँ भी किसी तार से ही बंधे होते हैं। याद रखिएगा, इसमें कितने बिंदु होते हैं? पाँच से सात बिंदु होते हैं और ये किसी तार से बंधे होते हैं। और इसका विकास कहाँ पर हुआ है? चीन में हुआ है, या फिर चीन में इसका विकास किया गया था। अब यहाँ पर देखिए, चित्र के माध्यम से, एक उदाहरण के माध्यम से मैं आपको समझाऊंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं या फिर समझ सकते हैं कि ये कागज का टुकड़ा है और कागज के टुकड़े को हमने इस प्रकार मोड़ा है कि यहाँ पर इस प्रकार के चित्र बन गए हैं और चित्र में हमने क्या भर दिया है, रंग भर दिया है। और जो जो रंग भरे हुए इनको अलग कर लिया है, यानी कि टुकड़ों में बांट दिया है। और इन टुकड़ों से आप कुछ भी बना सकते हैं, लाइक आप होम बना सकते हैं, यहाँ पर फिश बना सकते हैं, केट बना सकते हैं, कुछ भी आप बना सकते हैं। जो ज्योमिति से संबंधित जितनी भी आकृतियां हैं उनको आप उन चित्रों के माध्यम से बना सकते हैं, बच्चों को सिखा सकते हैं। उसे क्या कहेंगे, उसे ही हम टेनग्राम कहेंगे। तो यहाँ पर ध्यान देना है आपको कि एक ये टेनग्राम चीन की एक पुरानी पहेली है और इसमें पाँच से सात बिंदु होते हैं और ये कई जानवरों, इंसानों और कई चीज़ों की आकृतियां ये इसमें बन सकती है टेनग्राम में, क्योंकि इससे संबंधित प्रश्न पूछा जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर प्रश्न देख सकते हैं, प्रश्न में पूछा गया है कि टेनग्राम के विषय में सत्य कथन क्या है। मैंने आपको बताया था कि यहाँ चीन की एक पुरानी पहेली है, इसमें पांच से सात अलग अलग आकार के टुकड़े होते हैं, ये भी मैंने आपको बताया। इन टुकड़ों को जोड़कर जानवरों, इंसानों और अन्य चीजों की आकृतियां बनाई जाती है, ये भी मैं आपको बता चुका हूं। तो यहां पर तीनों ही सत्य कथन होंगे टेनग्राम के अंतर्गत। तो राइट आंसर हमारा कौन सा होगा यहां पर, पहला, दूसरा और तीसरा। चलिए अब हम जानेंगे व्यवकलन के बारे में। व्यवकलन में सिर्फ आपको इतना जानना है कि इसका अर्थ होता है घटाना। यहाँ पर देखिए, इस प्रश्न के माध्यम से हम व्यवकलन को जानेंगे। तो यहाँ पर प्रश्न कुछ इस प्रकार है कि शून्य की अवधारणा का परिचय किस समक्रिया के द्वारा उत्तम रूप से दिया जा सकता है, गुणन, व्यवकलन, विभाजन या फिर योग। तो यहाँ पर हमारा आंसर तो व्यवकलन आएगा, पर क्यों आएगा इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो एक उदाहरण के तौर पर आपको समझाऊंगा। यदि आप शिक्षक के रूप में किसी बच्चे को, प्राथमिक स्तर के जो बच्चे होते हैं उनको आप घटाना सिखा रहे हैं तो किस प्रकार सिखाएंगे, किसी वस्तु को बताकर ही वहाँ पर आप सिखा सकते हैं, उस वस्तु के माध्यम से सिखा सकते हैं, चाहे वो सेब हो सकता है, केला हो सकता है, टॉफ़ी हो सकता है। जैसे कि किसी बच्चे को आपने कहा कि तुम्हारे पास दो टॉफ़ी है और दोनों टॉफ़ी मैंने ले ली, तो तुम्हारे पास अब कितनी टॉफ़ी बची, तो बच्चा क्या कहेगा, मेरे पास जीरो टॉफ़ी बची। कितनी बची, जीरो। तो यहाँ पर आपने क्या बताया, घटाना बताया, व्यवकलन बताया, और व्यवकलन के माध्यम से आपने क्या बताया, शून्य की अवधारणा का परिचय दिया। तो यही मैं आपको यहाँ पर बताना चाह रहा हूँ कि ये व्यवकलन समक्रिया के द्वारा उत्तम रूप से दिया जा सकता है शून्य की अवधारणा का परिचय। तो यहाँ पर राइट आंसर हमारा क्या होगा, बी वाला होगा। चलिए यहाँ पर देखिए हम अंतिम उपकरण ले लेते हैं, Graph. Graph या फिर पेपर, इसके बारे में तो आप सभी जानते हैं, चित्र के माध्यम से आप देख सकते हैं। ये दशमलव संख्याओं के पढ़ने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। यहाँ पर इस प्रश्न के माध्यम से और अच्छे से आप समझ पाएंगे। दो दशमलव वाली संख्याओं के गुणन जैसे कि 0.3 इंटू ज़ीरो पॉइंट टू बराबर 0.06 को संकल्पना को समझाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण अधिगम साधन उचित है। यहाँ पर देखिए आपको इस संकल्पना को समझाना है, इसके लिए कौन सा शिक्षण अधिगम साधन उचित होगा। आपको सभी को पता है कि 0.3 इंटू ज़ीरो पॉइंट टू बराबर 0.06 होता है, लेकिन आपको प्राथमिक स्तर के बच्चे को समझाना है तो आपको इन चारों विकल्प को, विकल्पों के माध्यम से बताना पड़ेगा कि किस माध्यम से आप बच्चों को समझाएंगे, कौन सा अधिगम साधन उचित होगा तो वो होगा ग्राफ पेपर, क्योंकि इससे दशमलव संख्याओं के पढ़ने के लिए इसका उपयोग किया जाता है और यहाँ पर दो दशमलव वाली संख्याओं के गुणन की संकल्पना को ही आपको समझाना है, तो किसके माध्यम से समझा पाएंगे, ग्राफ पेपर के माध्यम से समझा पाएंगे बच्चे को। तो
I hope आप इन सभी उपकरणों को अच्छे से समझ गए होंगे। तो आज का वीडियो हम यहीं पर समाप्त करते हैं। आज का वीडियो आपको कैसा लगा आपको कमेंट्स के माध्यम से बताना है। अच्छा लगे तो लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। और जल्द ही दोस्तों एक नए वीडियो के साथ मिलेंगे, जब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।